उत्तर प्रदेश सरकार के तर्ज पर मध्य प्रदेश सरकार भी गुंडों माफियों पर लगातार नकेल कस रही है। इसी कड़ी में नगर निगम की रिमूवल गैंग ने बुधवार 2 दिसंबर को सुबह भूमाफिया बब्बू उर्फ सुल्तान शेख और छब्बू उर्फ शाबिर के आलीशान मकान को ध्वस्त कर दिया। दिलचस्प बात यह है कि बब्बू और छब्बू मियां भूमाफिया बनने से पहले टेलर और पेंटर का काम करते थे। खजराना थाना क्षेत्र में बब्बू और छब्बू ने अवैध रूप से तीन आलीशान मकान बना लिया था, जिसको नगर निगम और पुलिस ने पहले नोटिस जारी करके खाली करवाया, फिर जेसीबी और पोकलेन की मदद से करीब तीन घंटे में अवैध मकानों को जमींदोज कर दिया। बता दें, दोनों ही महाफियों पर मारपीट, चोरी, हत्या की कोशिश के एक दर्जन से ज्यादा अपराध दर्ज हैं। 2015 में उनका नाम गुंडे शहजाद लाला हत्याकांड में सामने आया था। उससे पहले इन्हें मामूली चोरी चकारी जैसे मामलों में गिना जाता था। धीरे धीरे दोनों ने अपनी पहुंच नामी गुंडों और हिस्ट्री शीटर से बनानी शुरू की। इसके बाद उन्होंने इलाके में क्राइम को अंजाम देने के लिए गैंग बनाकर गुंडों से काम करवाना शुरू कर दिया, ताकि पकड़े जाने पर इनका नाम सामने ना आए। कहा जाता है बब्बू छब्बू सिंडिकेट में रसूखदार लोगों के साथ मिलकर विभिन्न पार्टियों के नेता और कुछ पुलिस अफसरों की मदद से क्राइम को अंजाम देते थे और इसके काले कारनामों से दोनों मियां भाई ने अवैध कारोबार का साम्राज्य खड़ा कर दिया। रिपोर्ट के अनुसार बब्बू छब्बू ने खजराना इलाके में कई सरकारी जमीनों पर कब्जा कर लिया था और जमीन से संबंधित लोगों से साठगांठ कर उन्होंने इलाके में अवैध कॉलोनियों का निर्माण शुरू करवा दिया था। नोटरी के तहत प्लॉट की नीलामी भी की गई। इसी अवैध धंधे को देखते हुए इन दोनों ने टेलरिंग और पेंटर का काम बंद कर दिया। जमीन का यह अवैध धंधा इतना फला फूला कि जिन बदमाशों के पास खाना खाने तक के पैसे नहीं रहते थे, अब उनके पास गाड़ी और बंगला आ गया। साथ ही अलग अलग जगहों पर उन्होंने आगे के लिए पैसा लगाना शुरू कर दिया। वहीं जब इसकी खबर प्रशासन को लगी तो पुलिस ने दोनों पर दाबिश देते शुरू कर दी। इसके तहत बब्बू की गिरफ्तारी हो गई, लेकिन छब्बू भोपाल में प्यारे मियां की शरण में चला गया। वहीं प्यारे मियां, जो कि लड़कियों के अवैध धंधे के सिलसिले में सलाखों के पीछे हैं, नगर निगम ने एक साल पहले बब्बू के पटेल नगर स्थित फार्म हाउस पर दबिश देकर अवैध बिल्डिंग को ध्वस्त करवाया। इस दौरान पुलिस ने ग्राउंड में खड़ी 50 नई इलेक्ट्रिक बाइक भी बरामद की थी। ध्वस्तीकरण के दौरान बब्बू की पत्नी ने काफी हो हल्ला भी मचाया था।